दिल्लीना शिक्षन मंत्री मनिश्टी सोधियाई भावनगर नी श्याडानी मुलाकात लिदी गुजरात ना शिक्षन मंत्री ना मत्विस्तारनी मुलाकात ले वमावी चीतु वाघाणी ना विस्तार नी स्कूल नंबर 12 हालदानगर स्कूल नी मुलाकात लिधी छेला केटलाई समय थी शिक्षण मुद्दे गुजरात मा राजुकारण गर्मायू छे चीतु वाघाणी ना विस्तार नी चे अशाडा शिक्षण मुद्दे गर्मायू जोवाघाणी शिक्षण मुद्दे गर्मायू छे स्कूल नमबर बासच हारदानगर स्कूल नी मुलाकात लेवा माते पहुंचया हता मनीश सिसोधिया तो दिल्ली मौडल जे वो शिक्षर गुजरात मा लाहू करवा माते ना जे प्रयासों छे ते करवा माते नी जाहरात सतत आब आब आद्मी पाठी त्वारा करवा मा अभी रही छे 2022 विदान सबानी चुटनी जारे नजिक माचे त्यारे आमाग्मी पाठी गुजरात मा पोता ना पग जमावानों पर सतत प्रयास करी रही छे तो गुजरात ना शिक्षर मंत्री ना विस्तार नीज शारा नी मुलाकात ले वमाठे आपने ताम मनिश से सो दिया भावनगर नी मुलाकाते पहुंचा तैमी साथे आमाग्मी पाठी ना अनेक कार्य करताओ पड़ जुवा मरे हता गुजरात के शिक्षा मंत्री जी ने कहा अभी कुसमें पहले कि हमने गुजरात के शिक्षा व्यवस्था इतनी अच्छी कर दी है कि या तो यहां पढ़ लो और जिसको गुजरात की शिक्षा विवस्था अच्छी नहीं लगती वो गुजरात छोड़के दिल्ली चले जाओ तो ये बड़ा एरोगेंट बयान लगा मुझको तो मैंने सोचा की फिर हम भी देख लेते हैं भी गुजरात में 27 साल से भारती जनता पर्टी है इनोंने क्या किया है तो मैं इधर आया हूँ आज शिक्षा मंत्री जी के विधान सभा शेत्र में मैंने सोचा कि शिक्षा मंत्री जी ने अपनी विधान सभा में स्कूल ऐसी है अब यह चोटे श्कूल में आया है अब आप देखो यहाँ चारों तरफ अगर आप यहाँ से दिखाओगे मेरे इसके बाद में सारी दिवारे टूटी पड़ी हैं अब उनको पता था मैं आ जा रहा हूँ तो जाले की बिचारों ने साफ सफाई तो करने कोशिश किया लेकिन सारे जाले अभी भी लगे हुए हैं मकडी के जालों के बीच टूटी फूटी दिवारों वाले के बीच आप देखाना यह देखो जरा आप कीछे रटो यह इनके मध्यान भोजन प्लस बोड भी लगा हुआ हैं क्लास भी चलती है तो ऐसे खुले में क्लासिस चल रही हैं अंदर भी क्लासिस हैं अब खाली एक स शिक्षामंतरी अपने स्कूल में दे पाये हैं अपनी विधान सभा में तूटी हुई दिवारों के बीच में मकडी के जालों के बीच में सड़े हुए वातावरण में अगर हमारे बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो तो जिन लोगों ने शिक्षामंतरी जी को चुन के कम से कम उनका तो ध्यान कर लेते कि उनके बच्चों को इतनी टूटी हुई दीवारों में मुझे देखी डर लग रहा है कि इतना रिस्की है कभी भी गिर सकता है और इतनी गंदगी की मकडी के जाले साफ करने के बावजूद नहीं हटे सुबह से सफाई लग रही है उनको प पटेल की धरती है जिन्होंने शिक्षा के लिए इतने काम किये और इतनी बड़ी-बड़ी बातें की इतने बड़े-बड़े प्लान बना के रखे इस बेश के सामने तो समझें कि अगली जेनरेशन यहीं से निकल रही है और कुछ सीखें समझ लें अभी भी थोड़ा समय ह चुनाव में नहीं तो फिर जनता ऐसी सरकार चुनेगी जो स्कूल अच्छे बनवा सके बच्चों के लिए इस देश के चुनाव में चिर्चा होनी चाहिए पार्टियों के बीच कॉंप⁂टिशन होना चाहिए बच्चों को और अच्छा पढ़ा सकती है जैसे हमारा दावा है हमने दिली में सांधार स्कूल की है गुजरात के शिक्षामंतरी का दावा है उन्हों ने गुजरात में ऐसे कर दी है कि जिसको अच्छे नहीं लगते हो गुजरात छोड़के चला जाए मैंने का देखते हैं क पहले श्क्षामंतरी जी के लाके को यूजरा बीजेटी को चुनके भेज़ रहे है तो श्क्षामंतरी जी अपने इलाके के बच्चों को कैसी एजुकेशन दे रहे हैं और मैं यही देखना आ था पढ़ाई तो रोज बच्चों की हो रही है और कम से कम इसकूल बच्चों को स्कूल लगे ना चार शे गंटे के लिए बच्चा इसकूल आता है टीचर इसकूल आते हैं तो उनको लगे कि वो किसी डिगनिफाइट जगह पे बैठके पढ़ा रहे हैं